Hello friends, welcome to my channel Sia's world. Friends, आज मैं आपके साथ Just herbs के 2 प्रोडक्ट्स का रिव्यू एक साथ शेयर करने वाली हूँ। बट उससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी कि मेरी लास्ट वीडियो में Just herbs के मिसलर वाटर की जो 25 ml की पैकेजिंग है उसके बारे में मैंने कहा था कि वो आपको स्मिटन से ही मिलेगी, वो आपको किसी ऑनलाइन साइट से नहीं मिलेगी। तो फ्रेंड्स उसके लिए I am sorry, वो पैकेजिंग जो है वो आपको किसी भी ऑनलाइन साइट से अवेलेबल हो जाएगी। आपको nykaa.com, purple.com किसी भी साइट से आप उसे चेक कर सकते हैं। Because just herbs ने अब अपनी स्मॉल पैकेजिंग्स जो है वो हर एक साइट पर अवेलेबल कर दी हैं, ताकि आप उनके कोई भी फुल साइज प्रोडक्ट बाय करने से पहले उनकी स्मॉल पैकेजिंग लेकर उसे ट्राई कर सके एंड आपको पता लग सके कि वो जो प्रोडक्ट है आपकी स्किन के लिए सुटेबल है या नहीं। तो फ्रेंड्स मेरे हाथ में इस टाइम 2 प्रोडक्ट्स हैं जो कि दोनों ही एक टोनर का काम करते हैं। इसमें से फर्स्ट है ये स्टीम डिस्टिल्ड रोज़ वाटर। जैसा कि आप देख सकते हैं आजकल हर कोई ब्रांड जो है वो इसी प्रोसेस से रोज़ वाटर रेडी कर रहा है, because इस प्रोसेस से रेडी किया गया रोज़ वाटर हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और मैंने अपने DIY में भी आपको इसी प्रोसेस से रोज़ वाटर बनाना सिखाया है। एंड सेकेंड है फ्रेंड्स ये Just herbs का pomegranate mandarin pore refining tonic. ये भी एक टोनर का काम करता है। बट फ्रेंड्स अगर ये दोनों ही टोनर हैं तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स ये दोनों ही जो है naturalproduct हैं, जैसे कि आपको पता ही है, दोनों ही सल्फेट फ्री है, अल्कोहल फ्री है, दोनों parabenfree है और दोनों की जो शेल्फ लाइफ है वो 6 मंथ्स दी गई है। एंड इन दोनों का जो प्राइस है, जो रोज़ वाटर का प्राइस है वो यहाँ पर मेंशन है फ्रेंड्स 65 रुपीज़ एंड जो टॉनिक है उसका प्राइस है 75 रुपीज़। सो इस तरह से इन दोनों में जो डिफरेंस है वो सिर्फ 10 रुपीज़ का है। तो अब हम देख लेते हैं इन दोनों में जो इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं वो क्या क्या है। तो रोज़ वाटर में है कन्नौज के रोज़ और साथ में है स्टीम डिस्टिल्ड वाटर। एंड ये जो टॉनिक है इसके अंदर दिया गया है aloe vera leaf juice, steam distilled orange blossom water, steam distilled tulsi water and orange essential oil और साथ में vegetable glycerin and purified water. So इस तरह से ये जो टॉनिक है इसमें जो ऑरेंज कंटेंट है वो ज़्यादा दिया गया है, तो इसकी जो फ्रेगरेंस है ना वो भी थोड़ी सी सिट्रस टाइप की है। एंड ये जो रोज़ वाटर है इसकी फ्रेगरेंस फ्रेंड्स जैसे हम कामा आयुर्वेदा का रोज़ वाटर यूज़ करते हैं बिल्कुल वैसी है। तो अब हम देख लेते हैं कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है एंड कौन सा रोज़ वाटर एंड कौन सा टोनर, because ये दोनों ही टोनर का काम कर रहे हैं तो कौन सा टोनर किस स्किन टाइप के लिए काम करेगा।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस रोज़ वाटर की। रोज़ वाटर हमारी स्किन के जो पोर्स होते हैं उनको मिनिमाइज करता है, हमारी स्किन को रिफ्रेश लुक देता है एंड साथ ही हमारी स्किन को हेल्दी बनाता है। एंड फ्रेंड्स, ये जो रोज़ वाटर है ये ऑल स्किन टाइप्स है, इसे कोई भी स्किन टाइप वाला यूज़ कर सकता है। तो ये पोर रिफाइनिंग टॉनिक बेसिकली उनके लिए है जिनकी जो स्किन के पोर्स होते हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं और विजिबल होते हैं। आपने कईयों की स्किन देखी होगी जिनके जो पोर्स होते हैं वो दूर से ही विजिबल होते हैं, तो ये बेसिकली उनके लिए है। अगर आपकी स्किन पर ओपन पोर्स की ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है या विजिबल पोर्स की प्रॉब्लम नहीं है तो फ्रेंड्स आप इसे बाय मत कीजिएगा, आपके लिए रोज़ वाटर ही काम कर जाएगा। लेकिन जिनको ओपन पोर्स की ज़्यादा प्रॉब्लम है या जिनके जो पोर्स है वो ज़्यादा विजिबल होते हैं उनके ऊपर ये जो टॉनिक है ये बहुत अच्छा काम करेगा। मैंने दोनों प्रोडक्ट यूज़ करके देखे हैं एंड जब मैं इसे अप्लाई करती थी तो मेरी जो स्किन है वो थोड़ी सी ग्लोइंग करने लगती थी, because ये जो है ये ओपन पोर्स को क्लोज करता है, मिनिमाइज करता है एंड आपकी स्किन को रिफाइन करके फ्रेश लुक देता है। तो मैंने इन दोनों ही टोनर्स को यूज़ किया है एंड आप देख सकते हैं ये जो टॉनिक है ये तो ऑलमोस्ट फिनिश होने वाला है और ये जो रोज़ वाटर है ये अभी थोड़ा सा बचा हुआ है। तो ये जो टॉनिक है इसे मैं इस तरह से यूज़ करती थी कि इसके ऊपर इस तरह से एक कैप लगा हुआ है और ये एक स्प्रे बॉटल है, तो मैं इसे सिर्फ अपने टी जोन एरिया पर अप्लाई करती थी इस तरह से। इस तरह से मैं इसे अप्लाई करके छोड़ देती थी। और फ्रेंड्स, ये जो रोज़ वाटर है इसे तो मैं पूरे फेस पर अप्लाई करती हूँ और जैसे ही अब ये टॉनिक ख़त्म होगा तो मैं फिर इसे यूज़ करने वाली हूँ। जिनकी एक्ने प्रोन स्किन है या फिर जिनको पिंपल्स की प्रॉब्लम रहती है वो भी इस पोर रिफाइनिंग टॉनिक को यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, टॉनिक अप्लाई करने के बाद मेरी जो स्किन है वो थोड़ी सी ग्लो करने लगी है। तो अगर आप भी ग्लोइंग स्किन पाना चाहते हैं या फिर आप अपने विजिबल पोर्स को कम करना चाहते हैं तो आप इस टॉनिक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एंड एक बात मैं और आपको ज़रूर कहना चाहूँगी कि आप अपने फेस पर जब भी रोज़ वाटर या कोई भी टोनर अप्लाई करते हैं तो अपनी आईज़ को क्लोज करके ही उसे अप्लाई करें, because आपने भी देखा होगा कि सभी प्रोडक्ट्स पर ये मेंशन होता है कि अवॉइड आई कॉन्टैक्ट एरिया। तो फ्रेंड्स, आपने ये नहीं सोचना कि वो नेचुरल है तो हमारी आईज़ को कुछ नहीं होगा, आपको अपनी आईज़ क्लोज करके ही उसे फेस पर स्प्रे करना है। सो फ्रेंड्स, आपको दोनों में डिफरेंस पता लग गया है एंड अगर आप दोनों में से कोई प्रोडक्ट बाय करना चाहते हैं तो दोनों की प्राइस मैं आपको फुल साइज प्रोडक्ट की प्राइस बता देती हूँ। ये जो पोर रिफाइनिंग टॉनिक है इसकी प्राइस है 545 रुपीज़ और इसकी जो क्वांटिटी है वो 100 ml आती है। एंड ये जो रोज़ वाटर है उसकी जो प्राइस है वो है 495 रुपीज़ एंड उसकी क्वांटिटी भी 100 ml है। तो आप देख सकते हैं इन दोनों के जो 100 ml के प्रोडक्ट्स भी हैं उनमें भी कुछ खास डिफरेंस नहीं है। बट मैं आपको यही सुजेस्ट करूँगी कि जो प्रोडक्ट जिस चीज़ के लिए स्पेसिफिक बना हुआ है उसी तरह से आप उसे बाय करें। अगर आपको ओपन पोर्स की प्रॉब्लम नहीं है तो आपका काम रोज़ वाटर से ही हो जाएगा, लेकिन अगर आपको विजिबल पोर्स की प्रॉब्लम है तो आप इसे बाय करें। आप रोज़ वाटर की जगह आप इस पोर रिफाइनिंग टॉनिक को बाय करें, जिससे कि आपको वो जो ओपन पोर्स और विजिबल पोर्स की प्रॉब्लम है वो थोड़ी सी आपकी कम हो जाएगी और आपकी जो स्किन है वो फ्रेश लगने लगेगी। सो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए या यूज़फुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे भी फॉलो कीजिएगा, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में। Thank you friends, bye bye.